जैश यह राम दोस्तों, आज हम पढ़ने जारे हैं C.A. Intermediate का Income Tax का Salary का चप्टर Income from Salary, जिस Head को हम पढ़ने जारे हैं बिटा आप हमने PGVP Head कर लिया है, अपना Other Sources कर लिया है अब हम जो Head पढ़ने जारे हैं, जिसका नाम है Salary Head बिटा जैसा कि मैंने हर बार आपको बताया है, जब भी हम कोई नया चप्टर शुरू करते हैं कोई भी नया Head पढ़ते हैं, तो इक सबसे पहले कुश्यन आना चाहिए Sir, What is the Charging Section? Sir, Charging Section क्या है? Sir, ऐसा क्या हो? Sir, ऐसा क्या घटना घटे की Salary में Tax लगेगा? As a Sir, क्या Event अगर हो कि Salary में Tax लगेगा? That is the Taxable Event Sir, हमारी Income Salary Head में Chargable होगी ऐसी क्या Event होगा? ऐसी क्या घटना घटे की? उसको क्या पूरते है? Taxable Event of Salary Head तो इटा Section 15 यहाँ पर Taxable Event है, Salary Head का हम Salary Head एक पर कभी बचे पूछते हैं, Sir, कितना Time Approx लगेगा? Salary Head कितना बड़ा है? बिटा देखा जाए, अगर आप Number of Pages में देखेंगे हमारी किताब में तो आपको ऐसा लगेगा? यह तो Head बड़ा है, पर इसमें आपको धड़ा धड़ एकदम बहुत जल्दी से आपके Question Solve होंगे, जल्दी से आपके Concept Solve होंगे, Concept बहुत जल्दी से Clear होंगे, मतलब यह Chapter बहुत जादा Easy है, बहुत Simple सा Chapter है, पर थोड़ा सा Time लगेगा, पर Easy बहुत है, और Time भी मैं आपका बहुत कम लगाऊंगा, बशर्त है कि आप बहुत Focus होंगे, जैसा मैं हर वार बोलता हूं, Focus होंगे वीडियो उसको देखेंगे, तो आपको Time भी बहुत कम लगेगा, और आपको लगेगा Sir, बहुत Short Span of Time में आपने यह Chapter भी किलियर कर दिया, तो विटा हम पढ़ने जा रहे इस Chapter को, Salary के Head को, और एक वार हम अपने Notes को Out करते हैं, That is the Income Under the Head, Salary, Chapter 6 है हमारी Book में, और अगर आप पुछें कि Sir, यहाँ पर Sections क्या क्या कवर होंगे, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, यह Section जो कवर करता है, Section 15, 16 और 17, तीन Sections का यह Chapter है, कहने के लिए तो, Sir, फिर यह इतना बड़ा क्यों है, जब इसमें तीन ही Section है, Section 15, that is the Charging Section, Income Under the Head, Salary, Will Be Dexable, Will Be Chargable, as Section 15 says, and Section 16, बेटा, Deductions का है, Salary में क्या-क्या Amount Deductible है, जिनको हम Less कर सकते हैं, Section 17, Perquisites, बेटा, तीन Section का यह Chapter है, Basically, पर ना, इसके अलावा, Other Provisions बहुत हैं, इस Section में, Other Provisions, बहुत सारे हैं, पहले, इसमें जब से पहले, मैंने कुछ General क Aunty बताई हैं, फिर Koncept बताया है, मतलब Section मताया है, फिर मैंने कुछ General बताई हैं, फिर Section बताया है, ताकि आपको General यह Chapter, Overall clear होता रहा है, Exactly Chapter क्या कहना चाहिए, तो पर ना, जब से पहले, master और servant का रिष्टा होना चाहिए या employer और employee का रिष्टा होना चाहिए या principal agent का किसके बीच होए वेटा? pair and pay के बीच में ये essential है कि अगर salary में tax लगाना चाहते है तो pair और pay के बीच में रिष्टा होना चाहिए वेटा कौन सा? pair और pay के बीच में मतलब पेयर जो भी पैसे दे रहा है पेयर जो भी amount pay कर रहा है पेयर को तो पेयर कौन होना चीए employer तो पेयर क्या होगा employee पेयर अगर क्या है master तो पेयर क्या होगा servant नाम अलग अलग है पर बात एक ही है पेयर क्या होगा प्रिंसिपल और पेयर क्या होगा प्रिंसिपल और पेय की कोशिश करी है कि पेयर और पेई के बीच में master servant employer employee या principal agent का रिष्टा होना चाहिए यह essential है tax लगने के लिए sell नहीं है I think पहला point बिल्कुल किलियर हो गया इस चप्टर को बहुत हम point बहुत crisp करके बहुत short करके बहुत अच्छा करके पड़ देगे तो पहला point बिल्कुल किलि या फिर servant होना चाहिए बिटा second point true test क्या है determine करने का की relationship exist करता है pair और पेई के बीच में जब जब पेईर को right है supervise करने का and control करने का method of doing the work done by the pay मतलब क्या करना है कब करना है कैसे करना है कौन करेगा तो इस सब को क्या बोलते है बिटा इसको बोलते है इनके बीच में रिष्टा है किस चीज का pair and pay का सर एक बार आप बताएंगे yes बिल्कुल बताएंगे बिटा हम concept को द्यान से समझेंगे second point क्या गहना चाह रहा है second point को द्यान से और इससे आपको ये भी पता चलेगा exactly इस रिष्टे को बोलते के है मतलब income में tax लगने के लिए क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए कि भी या मैं आपको payment करूँगा पर मेरी work requirement ये सब है अपनी work requirements बताएं पेई को को से लोग गलत समझ लेते है work requirements बताने का मतलब ये नहीं है कि पेई हमारा employee हो गया या पेई हमारा servant हो गया या agent हो गया ऐसा नहीं है work requirement इस example के साथ समझते Mr. X एक shop पे गए उन्हें एक suit coat pant सिलवाना था एक blazer सिलवाना था और उन्होंने tailor को बोला Mr. B की shop पे गए Mr. Y की shop पे और उन्होंने Y नाम के tailor को बोला कि मुझे अपना एक suit सिलवाना है मेरा एक blazer सिलवाना है बीड़ा blazer को स्टिचिंग कराने के लिए उन्होंने बोला कि मुझे ना इसमें 15 pockets चाहिए अब आपको आजिया आ रही होगी सर दें कि यह उसका अपना business है कि वो क्यों 15 pockets लगवा रहा है क्यों करा रहा है I don't know पर उसने बोला मुझे 15 pockets लगवानी है अपने blazer में क्या आप मेरा blazer सील देंगे स्टिच कर देंगे तो बंदे ने बोला सर मैं इतने पैसे लोगा और आपके 15 pockets लगा दूगा जहाँ जहाँ लगवाना चाहिए क्या वो टेलर नौकर हो गया Mr. X का Mr. Y का Mr. X का नौकर हो गया Mr. Y सर नो अच्छली जब हम किसी वो work requirement बताते हैं हमें यह काम कराना है और वो आदमी उसके पैसे बताता है तो इसे बोलते हैं बेटा contract for services क्या बोलते हैं contract for services और contract for services में जो रिष्टा होता है pair और pay के बीच में जो रिष्टा होता है वो बेटा principal to principal होता है P2P वो principal to agent नहीं होता master to servant नहीं होता वो रिष्टा employer to employee नहीं होता वो रिष्टा तो employer to employer मतलब businessman to businessman होता है means principal to principal होता है और इसे बोलते हैं contract for services और ऐसे के इसमें पेर बेई को जो payment कर रहा है या करेगा वो payment salary head taxable नहीं होती है क्योंकि यह contract for services है contract of services कब होता है अब यह समझने वाली बात है contract of services कब होता है पीटा दूसरी term होती है contract of services पीटा contract of services का मतलब ही होता है principal to agent या master to servant या फिर employer to employee यह रिष्टा होता contract of service मैं sir contract of service क्या होता है जब हम यह नहीं बता रहे हैं सामने वाले को काम क्या करना है यह तो बता ही रहे हैं यह 15 pocket लगानी है पर हम उसे समझा रहे हैं आपने कैसे लगानी है आपको कैसे stitching करनी है कैसे सिलाही करनी है इसको कैसे करते हैं दिन में करना है रात में करना है कौ method of doing the work काम करने के तरीके को हम कंट्रोल कर रहे है and supervise कर रहे है बिटा काम को हम supervise तब भी कर सकते हैं जब contract for services है पर हम काम करने के तरीके को control कर रहे है काम करने के तरीके को supervise कर रहे है मतलब control कर रहे है and supervise कर रहे हैं काम करने के तरीके को तो इसे बेटा क्या बोलते हैं, contract of services और ऐसे case में रिष्टा क्या होगा, principal to agent, master to servant और employer to employee, तो आपको शायद समझाया होगा, इसको summary करते हैं, summarize करते हैं, जब हम, जब एक payer, पेई के, जब पेई के work को control करें, work को supervise करें, work को control करें, बेटा वो तो हर पेईर करेगा, हाप कोई भी आप, एक मोची की दुकान पर गए, आप अपने जूते को, बूट को polish करवाने के लिए गए, तो आप देखो कि polish कर रहा है नहीं कर रहा सही से, आप पर उसे थोड़ी ना बताएंगे, polish कैसे करते हैं, हम तुमें सिखाते हैं, और ये काम ऐसे किया करो, सांती से बैट जाओ, आप ऐसे करो, आप उसे control नहीं कर रहे हैं, आप उसके method of doing the work को control नहीं कर रहे हैं, आप उसके work को control कर रहे हैं, जो आपको काम चाहिए, आपक सही से करो देखो, पूरा हुआ नहीं है, अड़क से काम नहीं हुआ, बूट पॉलिश नहीं हुआ, प्रॉपर, तो यहां पर आप work को control कर रहे हैं, जब जब आप work को control करेंगे, ये तो बेटा हर आदमी, जो आदमी किसी को कोई पैसे देगा, कोई भी इंसान अगर किसी को पैसे देगा काम कराने की, तो हर इंसान work को तो control करेगा, work को तो supervise करेगा, तो इसे क्या बोला जाता है, contract for services, और बेटा, contract for services, salary में taxable नहीं होता, got it, जब हम किसी के work को supervise करेंगे, और जब पेयर, पैसे दे रहा है पेही को, work को supervise तो करी रहा है, work के साथ साथ, बेटा, method of doing the work को भी supervise कर रहा है, method of doing work को भी supervise कर रहा है, उसको भी supervise कर रहा है, यह control कर रहा है, तो ऐसे गेश में क्या हो जाता है, बेटा, contract of services, क्या हो जाता है, और यह कहां बडेक्सेबल होता है, पिटाई होगा बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया होगा क्या कहना चाहा है The two tests to determine कि ये relationship pair और पई के वीज में है भी या नहीं Principal agent का रिष्टा या Master servant का रिष्टा या फिर employer and employee का रिष्टा कब? जब हम काम करने के तरीगी को supervise करते हैं क्या करना है कैसे करना है? कब करना है? कौन करेगा? और पई को ये सारी instruction follow करनी पड़ेगी पई नहीं कह सकता भाई मैं तेरा नौकर लग रहा हूँ मैं क्यों follow करूं तेरी सारी instruction तो जब अपने काम से वतलग होना चाहिए तेरा काम कर दिया? नहीं अगर पई को सारी instruction follow करनी पड़ी तो इसे क्या बोलते हैं? Contract of service और इसे pair and pay के बीच में ही बोलते हैं तीसरा point हमारा already हो गया क्या अगर master के पास ये power नहीं है ये relationship नहीं है employer और employee के बीच में तो बिटा इसे क्या बोलते हैं? Contract for service between pair and pay और ऐसे case में pay केवल वो काम, pay को केवल बताया जाएगा क्या काम करना है और कोई specific instruction नहीं दी जाएगी कैसे करना है, कब करना है, क्यों करना है pay, shell complete the work pay बस उस काम को कर देगा अपनी knowledge को लगा कर तो इस case में income taxable होगी या तो PGPP में अगर pay का business है और pay का business नहीं है तो other sources में बेटा conclusion क्या में ना? कि tax लगाने के लिए salary में बेटा रिष्टा होना चाहिए contract of service का ना कि contract for service का contract for service नहीं होना चाहिए contract of service होना चाहिए however, कुछ cases है, कुछ example है जहाँ पर income under the head salary ही taxable होगी even रिष्टा नहीं है employer और employee का payer और pay के बीच में बेटा ये exception है आप इसे underline कर ले exception normally मतलब सर क्या कहना चाह रहे हैं बेटा normally जब भी मतलब इसे ऐसे बोल सकते हैं जब भी contract of service होगा contract accessibility होगी आप लोग बोलिये salary में और जब जब contract for service होगा sir कहाँ पर taxability होगी sir पता चलेगा अगर सामने वाले का business है ये सब काम करना तो PGVP में और business नहीं है तो other sources में लेकिन कभी कभी exception है contract of service में भी salary पर taxable नहीं होगा कई और taxable होगा तो इसका मतलब exception है क्या exception है पढ़ते हैं कभी कभी रिष्टा होगा ये वाला फ़र फिर भी salary में tax नहीं लगेगा उल्टा सॉरी salary में tax लग जाएगा even employer employee का रिष्टा नहीं है दोनों cases आएगे देखिए हमने याँ उल्टा लिख दिया अगर employer employee का रिष्टा नहीं है employer और employee का रिष्टा नहीं है तो तो बिटा salary में भी tax नहीं लग सकता था मतलब master servant का रिष्टा नहीं है employer employee का रिष्टा नहीं है या principal agent का नहीं है तो salary में tax नहीं लगेगा लेकिन लग जाएगा कभी-कभी यह exception है exception पढ़ते हैं किस के case में लग जाएगा बढ़ते हैं किस case में लग जाएगा कह रहे हैं judges of high court और supreme court का कोई employer नहीं होता यह सीधे constitution of India में point होते हैं पर इनकी salary taxable होती है फिर भी salary head में यह justice dio की नंदा अगरवाला versus UI के case में supreme court का decision है मतलब supreme court का judge और high court का judge बढ़ा किसी का नौकर नहीं होता यह इनका कोई employer नहीं है इनका कोई principal नहीं है पर फिर भी इनकी salary पीटा कहा भी taxable होगी salary head में अगला point यह भी पीटा अलग से exception type नहीं है important point कि salary receive हुई है अगर किसको member of parliament को किसको receive हुई है तो यह taxable नहीं होगी under the head salary rather it shall be taxable under the head income from other sources वैसे MPs public के नौकर होते हैं MPs जनता के सेवक होते हैं पर MP को जो salary मिल रही है वो पीटा taxable नहीं होगी कहांपे taxable नहीं होगी salary head में यह भी एक तरीके से के exception है कि MPs को अगर को salary मिल भी रही है तो salary में नहीं other sources में taxable होगी सर इसका logic क्या है कि MPs को salary मिल रही है पिटा इसका कोई logic नहीं है लॉय MPs ने बनाया है यहां पे बोल दिया MP को जो salary मिल रही है salary में taxable नहीं other sources में और आपको याद हो other sources में बोल दिया exempt है मतलब एक तरीके से अपनी income को exempt कर गए न MP ministers से देखो salary और allowance अगर chief minister को मिल रही है state की chief minister को तो कौन से head में tax होते है salary income में और यह tax नहीं लगता इन पर income यह लालू परशाद यादव जी बनवा गई यह कानू पटना हाई court में यह हाई court का case है बिटा कि अगर chief minister को को salary allowance मिल रहे है तो salary head में tax है बनूंगे इस पर tax नहीं लगेगा other sources में तो इनके कोई logic नहीं है यह just political stunt है politicians नहीं case कर लिया पटना हाई court ने answer दे दिया कि यह ठीक है chief minister की salary यहाँ पर tax हो जाएगा section 15 बेटा basic of charge अब आगया charging section जैसा कि मैंने चपकर की starting में आपको बताया था बहुत important बात बताई थी चपकर की starting में कि विटा मैं पहले आपको general concept बताऊंगा फिर section पढ़ाऊंगा फिर general concept बताऊंगा फिर section पढ़ाऊंगा और automatically आपको आदी से जाधा चीजे बहुत अच्छे से समझ आ चुकी होगी है I hope मैं यहां तक का revision करा दूँ आपको समझ आ गया होगा मैं revision भी करा दूँ सर हम head पढ़ रहे है income under the head salary salary में tax लगने के लिए taxable event पढ़ना है पर अभी हमने नहीं पढ़ा पहले हमने general concept पढ़ा salary में tax लगने के लिए pair और payee की बीच में रिष्टा होना चीए employee master servant या principal agent का अगर यह रिष्टा नहीं है तो salary में tax नहीं लगेगा पर कभी कभी यह रिष रिष्टा होने के बाद भी salary में tax नहीं लगता जैसे member of parliament को अगर salary में tax लगेगा other sources पे यह just case studies है पर chief minister को अगर salary में tax लग जाएगा other sources पे नहीं लगेगा बिटा को मतलब इसे पता चला सर पेर भी के बीच में माना कब जाता है कि रिष्टा है servant और master का या employer employee का रिष्टा है यह पता कैसे चलता है जब हम किसी को पैसे देते हैं तो काम तो करवाते हैं अगर हम सिर्फ काम को control कर रहे हैं यह काम हमें करके देते हैं हमें नहीं पता कैसे करना है तो इसे बोलते हैं contract for services और contract for service में जो भी पैसा जिसको मिल रहा है उसकी income कहाँ पे taxable होगी अगर उसका routine में business नहीं है तो यह income कहाँ पे taxable हो जाएगी other sources में और अगर payer और payee के बीच में रिष्टा है contract of service का sir कम बाना जाता है रिष्टा है तो हम काम को नहीं क करने के तरीके को भी control करते हैं क्या करना है कब करना है कैसे करना है कौन करेगा और सारी instruction payee follow करेगा इसे क्या बोलते है contract of service और ऐसे case में payee को जो भी income मिलेगी वो कहाँ पे taxable होगी salary head में कहाँ पे taxable होगी salary head में I hope बिल्कुल clear होगया होगा इस प्रकार conclusion क्या है अगर contract of service ह है तो salary head में taxable होगा contract for service है तो पेटा PGP other sources में taxable होगा यह आगे हमारा taxable event basis of charge taxable event इसके साथ लिखी भी सकते हैं आप taxable event पेटा the following income shall be chargeable to income tax under the head salaries number one any salary from an employer अगर employer से कोई भी salary मिल रही है पहला word one और number two यह underline कर ले पेटा former employer से भी कोई भी salary मिल रही है असेसी को तो पेटा को due or receive basis पर कब taxable हो जाएगी early है मतलब हो salary head में taxable मतलब कह रहे हैं अगर employer से salary मिल रही है यह former employer से आज भी salary मिल रही है तो कहाँ पे taxable जाएगे due or basis for whichever is earlier सर यहाँ पर यह क्या कहना चाहा है देखो अगर employer से salary मिल रही है employee यह तो अभी हमने पढ़ा यह रिष्टा exist करता है relationship exist करता है किस किस के बीच में employer और pair और pay के बीच में employer और employee का रिष्टा है तो कहाँ पे taxable हो जाएगा salary मिल रही है former employer से अगर salary मिल रही employee तो आज relationship तो exist नहीं है पेटा employer employee का आज तो नहीं है not exist फिर भी कहा taxable होगा salary यह important बात थी पढ़ने बार इसलिए एक underline कर लिए अगर आप current employee से मिल रही है तो रिष्टा भी है तो भी salary पे taxable है एक और exception आ गई है अगर former employee से मिल रही है आप तो रिष्टा है नहीं pair pay के बीच में कौन सा employer employee का तो भी कहाँ पे taxable है बिटा salary है पर कैसे taxable है do you or receive whichever is earlier do you or receive whichever is earlier whichever is earlier और यह हमने वैसे पहली class भी पढ़ लिया था इसका meaning क्या है do you or receive whichever is earlier का meaning क्या है पर हम एक बार द्वारा पढ़ लेते हैं जैसे हैं बेटा एक इंसान ने एक विक्ती ने एक अप्रेल 2024 को कहीं पर joining के job join करें उसके बास ने बोला हम आपको हर महीने की salary next month के next month के 7th को देंगे मतलब अप्रेल की salary वो कम देंगे बेटा 7th मई को do हो जाएगी देंगे या नहीं देंगे मतलब सामने वाला कम मांग सकता है यह salary 7th of next month तो बेटा मई की salary कम मिलेगी इस प्रकार मई 2024 की salary कम मांग सकता है सामने वाला साथ जून ऐसे करते करते बेटा अप्रेल मई जून की salary कम मिलेगी फिर मतलब कम मांग सकता है 7th जुलाई ऐसे करते करते मेटा मार्च की मार्च दो हजार 25 की salary कब डी होगी बेटा सर वो होगी 7th अप्रेल दो हजार 25 बेटा ये कौन सा year है पुला ये है सर दो हजार 24 पच्चेस बेटा 2024-25 प्रीवियस एर की salary अप्रेल की salary 7th माई को मिलेगी ऐसा बॉस ने बोला है बेटा income tax ने नहीं बोस ने agreement किया अपने employee के साथ कि मैं तुमें अप्रेल की salary 7th माई को दूगा माई की salary 7th जून को दूगा जून की 7th जुलाई को दूगा ऐसे करते करते so on मार्च की salary 7th अप्रेल दो हजार तो बेटा इस year 24.25 में कौन सी salary पर tax लगेगा सर सिंपल सांसर है 2024.25 में जो tax लगेगा जो income चार्जे बन होगी 24.25 में वो होगी एप्रेल से लेकर February की salary April 2024 से लेकर February 2025 की salary क्योंकि ये सारी salary बटा due हो गई है कौन से year में 24.25 में yes or no? सर मार्च की salary पर क्यों नहीं लगेगा tax 24.25 में क्योंकि मार्च की salary देखे अगले साल में चली गई अगले साल में जंप कर गई बेटा ये due ही कब हो रही है 7 April में तो लग नेक्स ये और अभी यहाँ पे लिखा ही है salary कैसे taxable होगी due और receive whichever is earlier अब ना तो बेटा receive होई मार्च की salary और ना ही DOE DOE कब होई है 2026 में yes or no? जब 7 April 25 को DOE है तो 2526 में ही तो DOE है 2526 में तो ये salary पर tax नहीं लगेगा आप कौनसी salary पर tax लगेगा? सिर्फ April 2024 से लेकर February 2025 अगर बेटा ये बन्दा जॉब करता रहे तो next year कौनसी salary पर tax लगेगा? 2026 में आप बताईए answer कुछ Sir 2026 में लगेगा 1st March 2025 से लेकर February 2026 तक की salary पर yes or no? क्योंकि बेटा March की salary भी तो अप्रेल में due होई थी अप्रेल 25 में और ये वाली March की salary, March 26 की salary इसके बाद जो March आएगा March 2026 की salary कब डी होगी? April 26 में तो ये वाला तो अगले साल में गया ला ही है तो यहाँ पर कितने कई कोई होगी? इस फेप्रेटी 26 तक की salary और कब से March 2025 से लेकर? क्योंकि March 2025 की salary पर आपने अभी पढ़ा था, last year tax नहीं लग पाए, last year income में नहीं जोड़ी हो 24-25 की income में तो इस साल जोड़ी होगी? बिढ़ाई हो, समझ आ गया होगा मैं क्या कहना चाहूँ तो do or receive इसलिए देखो अगर आप पढ़ना चाहोगे important note का एक point भी पढ़ो आपको सबजाएगा third point salary is considered for month of April to March की salary generally ली जाती है पर कभी-कभी March to February की ली जाती है क्योंकि March की salary अगर due अगले महीने होगी April में March की salary अगर अगले महीने April में due होगी तो इस साल कबर हो गई ना हमारे इस साल में March की salary से tax लगेगा और कहां तक February consider किया जाता है क्योंकि government में salary अगले महीने की साथ तारिक कोई due होती है बिटा clear हो रहा है government में salary अगले महीने की 7th कोई होती है तो इस due or receive whichever is earlier माल लिया जाएगी बिटा ये point समझ आ गया ना अच्छे से आपको क्या कहना चाह गया जी सर ये वैसे हमने पहले भी पढ़ा दिया था आपको चलिए question करके भी दिखा दीजी मुझे थोड़ी तसल्ली हो जाएगी आपको समझ आ गया बिटा April में join किया किसी ने April 2027 join किया और boss ने बोला salary due होगी वैसे practical possible नहीं है परमाल नहीं थे salary will be due in on 8th of next to next month sir इसका meaning meaning बता देता हूँ April 27 के salary मतलब कब due होगी बिटा April 27 के salary due होगी 8th June को April मई June मतलब next to next month April के salary कब मिलेगी next to next month मतलब 8th June do होगी बिटा तो बताईए 2027-28 में कौन से मन्त से लेकर कौन से मन्त तक की salary charge बनोगी sir April 2027 से लेकर 31st January 2028 तक की salary sir tax बनोगी charge बनोगी बिटा किलियर हुआ कैसे yes sir क्योंकि sir February अब बिटा ध्यान सुनो February 28 की salary तो कब डी होगी बिटा 8th April next to next month और ऐसे ही March 28 की salary कब डी होगी बिटा 8th May तो अगले साल में नहीं चली गई है दोनों से तो अगर इसने तो यहां join किया था अब अगले साल में taxable कितना होगा sir 2839 में क्या taxable होगा sir 2839 में होगी अब 1st February करिए मेरे साथ 2028 से लेकर इसे pause करके समझेगा अगर नहीं समझ आ रहा है 1st February 2028 से लेकर sir 31st January 2029 जिसी यर में join किया था बिटा उसी यर में बिटा 10 महीने की salary पर ही tax माद रहे देखिए और उससे बाद अगले महीने से 12 अगले साल से 12 महीने की salary पर ही लग रहा है पर year बदल गया है Feb से January हो गया है Feb से January I hope बिटा बिल्कुल समझ आ गया होगा आगे बढ़ते हैं क्या कहना चाहरा है next Arrears of salary paid in previous year Arrears of salary paid in previous year If not tax in any earlier previous year shall be taxable in the year of received पहले बिटा received word को underline करो अच्छे से In the year of receipt ये receive basis पर एट एक्सेबल हो रही है The assessee can claim relief also Salary paid in the previous year Arrears of salary paid Arrears दिया है पिछले साल की salary अप पेड की है previous year अगर पहले उसमें टेक्स नहीं लगाए तो उसमें टेक्स कब लगेगा Receive वाले येर में Sir example से बताईए है हमारी समझ में नहीं आया है I know बिटा नहीं आया है मैं समझा देता है बहुत अच्छा example है इसे ध्यान से समझेगा बिल्लकुल clear हो जाएगा आपको मैं क्या कहना चाहरा हूँ सेम आपको एक करियर का example ले लेते है सेम एडवांस का भी है से हुआ बिटा से ठीक है clear तरीक से समझने की कोशिश करिएगा बिटा हमारी previous year 2023 में किसी व्यक्ती की सेलरी 40,000 रुप पर बंद थी ठीक है बिटा उस बंदे ने बोस से का सर जी मेरी सेलरी बढ़ा दो सर सर पचास कर दो बोस ने बोला next year बढ़ा दो और previous year 24,25 की सेलरी बोस ने 50,000 रुप पर बंद कर दी और with retrospectively effect from 2023 करी है बोस ने बोला है तुमारी इस साल की सेलरी तो है यह 50,000 रुप पर बंद और जो पिछले साल की भी 40 दी थी न उसके भी arrears 10,000 रुप पर बंद जो पिछले साल नहीं दिये न डीव हुए पिछले साल न रिसीव हुए न डीव है न रिसीव है इस साल डीव कर दिया और तुमें हम देंगे डीव है हर साल हर महीनी मतलब 50 की जगा 50,000 रुप पर बंद तो इस एर की सेलरी मिलेगी मिलेगी और 10,000 रुप पर मंद पिछले साल का भी एरियर मिलेगा एरियर सोफ सेल बेटा कोश्चन समझा गया तो पिछले साल ये पैसा मिला ही नहीं डीव ही नहीं हुआ ना मिला ना डीव हुआ और इस साल 50,000 रुप इस साल का मिली रहा है और 10,000 पिछले साल का भी मिल रहा है इस कॉंसेप्ट को बोलते है बेटा अरियर सोफ सेलरी अरियर सोफ सेलरी मिल रहा है अब देखें, 40,000 रुप पर मंद से 12 महीने का मौन लेजिए, पुरा 12 महीने का डीव हो गया था पिछले साल 40,000 रुप पर मंद से बेटा अगर मैं बात करू तो 4,80,000 रुप पर डीव हो गया था 4,80,000 रुप और 4,80,000 की सेलरी बेटा टैक्सेबल हो जाएगी कितनी हो जाएगी टैक्सेबल 4,80,000 की सेलरी डीव हो गई टैक्सेबल हो गई इस साल बेटा 60,000 रुप पर मंद सेलरी मिली अभी इनोंने बोला अगर पिछले साल टैक्स नहीं लगा अरियर्स पर इन 10,000 पर पिछली बार टेक्स नहीं लगा क्योंकि ये डियू नहीं हुए तो अब रिसीब बिस्स पर लगेगा मिल रहे है न तो इस साल साथ हजार इंटू बारा साथ लाग बीस हजार के टेक्स लगेगा बिटा पहले कहानी समझ आ गई 23-24 में सैलरी थी 40,000 पर पर लगे 24-25 में सैलरी कर दे 50,000 वर विद रेट्रोस्पेक्टिवली इफेक्ट फ्रॉम तेइस चौवेज बलब 23-25 में मिलेंगे 23-24 के पैसे बिटा इस पिछले साल की सैलरी कितनी डियू होगी 2-7-23 याँ तक के किलियर समझ आग 열심히 अब असेस की रोगते हुए सरकार के पास терणो और बोलने लगा गवर्मिंट गवर्मिंट मुझे आप से बात कर लने हैं इंकमेट्स शपाटमेट से बोलने लगा से सड़ मेरी सैलरी किछले साल 4,080,000 और इस साल 750,000 सर मेरी सेलरी में 1,20,000 मतला 10,000 रुपए into 12 10,000 into 12 is equal to 1,20,000 सर मुझे पिछले years के जो पिछले साल 23,24 में मेरे due थे समझ जा रहे हैं मैं अब due नहीं हुए थे अगर वही पर मिल जाते जो उस साल की सेलरी है उस year की सेलरी अगर वही पर मिल जाती तो सर मेरे पर टैक्स वही पर लगता और देरा टैक्स कम बनता और आपने अब बिड़ से टैक्स जादा ले दिया मुझे कुछ रिलीफ दो टैक्स में को और बेड़ने का पहले आप हमें समझाओ आप कहना क्या चाह रहे हैं जैसे आप बच्चे गह रहे हैं सर में समझ नहीं कहना चाह रहा है यह कहना चाह रहा है मैं आपको समझा देता हूँ मैं कहना क्या चाह है बेड़ा यह कहना चाह रहा है कि मुझे 23-24 में सैलरी कितनी मिली पूरे साल में 4,8,8 रहा है और मानके चलिये इसका slam rate है तो मानना पड़ेगा धाई लाख वाला से लैम रेट है तो ये कह रहा है जीरो से धाई लाख मेरे इंकम टैक्स हुई ने 2.5 से लेकर 4,80,000 मतलब कितना बना मेटा 2,30,000 पर 5% कितना हो गया 11,500 एजुकेशन से लेकर बाद में लागा नहीं है ठीक है पहले समझ लेते हैं 24,25 में सर मैंने 23,24 में इतना टैक्स पे कर दिया गॉर्बेट कर दिया ठीक है सर 24,25 में आपने मेरी सेलरी कर दी 7,20,000 जिसमें 1,20,000 तो मुझे 23,24 के ही रिसीव हुए 23,24 गॉर्मेंट ने का बात बताओ आपके है ना क्या चाहिए सर जी जीरो से धाई लाग तक मेरी इंकम पर टैक्स बना धाई से पांच बना बारा पांच परसेंट और सर जी पांच लाग से साथ बीस दो लाग बीस अजार पर बीस परसेंट चवाले सजार मेरा टैक्स बन गया 56,500 तर देखना कितना टैक्स बढ़ गया मेरा गॉर्मेंट कह रही है आप कहना चाहरे हो यह एक बीस यह वाले एक बीस आपको अगर मिछले साली मिल जाती तो आपका टैक्स कम होता है चलो करके देख लेते हैं हमने कितना लिया और आपका टेक्स कितना बनीता है यह गहरा है जी अगरे पिछले साल ही मिल जाते तो चार असी तो थे ही मेरे प्लस में एक बीस भी पिछले साल ही मिल जाते तो मेरी इंकम बनती सर छे लाग यही तो कह रहा है जीरो से ढ़ाई तक बनता 12500 ठीक है जी और पांच लाग से 6 लाग तक बनता 20,000 मतलब 32,500 और सेम फिर 24,25 में भी आपकी इंकम 6 लाग ही हो जाती है क्योंकि एक 20 तो वहाँ चले गई यह वाले जो अब मिले थे बिटा यहाँ पर डेक्स कितना बनता सेम 32,500 कवर्णिन गहिए हमने क्या गुणा कर दिया? कहरा है जी यह गुणा किया आपने मेड़ से पिछले साल टैक्स कितना ले लिए? 11500 कोवर्मेंट गयल ряд यह पर लेना भी कितना था 32500 हुमने कम लिया है दिर्से टैक्स last year कितना कम लिया है метा बताएं के कैल्पूलेٹ कर रिये 32500 माइनस 11500 तेरे अगॉर्डिंगली हमें लियुषे टैक्स लेना था 32500 पर हमने तेर से टैक्स कितना लिया ग्यारा पांक से मतलब हमने तेर से कितना टैक्स कम लिया सर आपने पेर से टैक्स कम लिया एक और एक्किस हजार कम टैक्स लिया यह ऐसान किया मैं पर इस साल फालतू कितना ले रहे हैं हम तेर से तेरे अकॉर्डिंगली लेना चाहिए 32 पांक सू हमने तेर से कितना लिया है 56 पांक सू तो हमने तेर से फालतू लिया है 24 पिछले साल कम लिया 21 जार इस साल फालतू लिया 24 जार तो नेट फालतू कितना लिया सर जी नेट फालतू लिया आपने मेल से 3000 फालतू बिटा कहानी समझ आ रही है क्या कहना चाह रहा है देखें द्वारा सुनें ये कह रहा है सर मेरी 4,80 डी वे 4,80 पर टैक्स बन गया 11,50 ये बन गया 4,80 पर टैक्स बन गया 11,50 मेरे को 6,00 रिसीव हुए इस साल के और पिछले साल के रिसीव हुए 8,20 तो टोटल 7,20 रिसीव हुए और मेरा टैक्स बन गया सर इस साल 56,50 56,500 सर अगर मेरे पहले ही रिसीव हो जाते है पैसे तो 6,00 लाग ही होती मेरी इंकम और मेरा टैक्स बनता 32,50 ये सच ए गवर्मेंट कह रही है हमने तिरसे 11,500 लिया पर तेरा टैक्स बनता 32,500 हमने तिरसे कितना कम लिया 21,000 कम लिया और अब हमने तिरसे कितना फालतो लिया अब 56,500 लिया 56,500 लिया पर कितना बनता था 32,500 तो हमने 24,000 फालतो लिया 21,000 कम भी तो लिया पिछले साल तुझे 21,000 की छूट दे दी, चले इस साल हमने इस स्लाब लैब में 24 फाल तो ले लिया, तो एक तरीके से 3,000 ही तो फाल तो लिया, हम 3,000 की तुझे रिलीफ दे देते हैं, तेरा डोटल डेक्स कितना बनाएं इस साल, सर मेरा डेक्स बनाएं 56,500, हमने का रिलीफ देते हैं हम तुझे, अंटर सेक्शन 89, कितने का? 3,000 का, और तुम हमें कितने दे दो, तरी 15,000 का, रिलीफ निकलेगा कैसे हैं, स्टैप समझाई बिटा, स्टैप 1, गवर्मेंट कह रिये 89 का रिलीफ निकालने का, स्टैप 1, आप लोग बनाएंगे स्टैप 1 क्या बना, स् से पहले, बिटा जिस यहर बें तुझे रिसी ओ आया, मतलब 2024-25 में पैसा रिसी ओ हमें बता, इंकलूजिव कितना रिसी ओ हुआ है, पिछले साल का भी मिलाकर, इंकलूजिव कितना है? सर इंक्लूजिव है साथ बीस साथ बीस पर जो इंकम है टैक्स कितना बना देना सर टैक्स बना साथ बीस पर मेरा अभी बनाया था हमने चपपन पांच ठीक है जो बिटा एक्स्क्लूजिव तेरे हैं अगर यह हटा दे हम एक बीस तो कितनी income बनती तेरी 6 लाग, tax कितना बनता, sir, 32,500, हमने कितना फालतू ले लिया, 24,000, यह बनी step 1, sir, step 2, इस से पिछले previous year में, मतलब 23, 24, इस से, 23, 24, इंक्लूजिव तेरा कितना ले लिया हम न, इंक्लूजिव हमने कितना tax लेना चाहिए था, sir, 6,000,000, पर लेना चाहिए, कितना 32,500, हमने exclusive लिया था, यह income जोड़ी नहीं थी, 4,80 पे tax लिया था, तेर से, कितना लिया था, 4,80 पे, sir, आपने लिया था, 11,500, हमने क इतना कम tax लिया, तेर से, 21,000, यह हो गई, step, बिटा, step 3, step 1, minus step 2, is equal to step 3, मतलब 24,000, minus 21,000, कितने का relief दे दो, sir, 3000, बिटा, ध्यान से पढ़िए, sir, एक बार दिखा दीजे न, yes, देखो, बिटा, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा समझ आया है, यह क्या खेला है, इस एर में inclusive बता दो, इस एर में exclusive बता दो, पिछले साल में inclusive बता दो, exclusive बता दो, यह वो tax है, जो हमने तुमसे जादा लिया है, यह वो tax है, जो पिछले years में कम लिया है, और इन दोनों का gap क्या है, इन दोनों का gap है, जो हम तुमें फायता दे रे, net हमने 3000 ही तो जादा लि अब आप पढ़ा दीजिए इस चेप्टर के पिलकुल पढ़ते हैं पहले, Arrears of Salary, अगर paid हुई है previous year में, अभी हमें, मतलब previous year का मतलब यहां लिख लो हमारे example में, previous year कितना था बेटा, 24.25 में receive हुई है, किसमें? 24. If not taxed in any earlier previous year, मतलब 23.24 में tax नहीं लग पाया, तो आप taxable हो जाएंगे received वाले year में, कौन से year में? Received वाले year में, किस base पर? बेटा, receive वाले base पर, और assessi को relief में मिल जाएगा, ऐसे बेटा advance काई देगो, salary, advance salary taxable in the previous year, in which it is received, अब उल्टा हो गया, 24.25 की salary, advance ले लिए अगले ने 23.24 में, उल्टा फाल तो salary ले लिए, फिर वही celebrate का difference आएगा, यहाँ पर भी relief मिल जाएगा, 89. मतलब next year की salary, इस साल ले लिए, next year मिलने है 4.80, इस साल भी मिलने थे 4.80, पर next year के पैसे अभी ले लिए, बेटा कुछ 10.000 पर मन, relief मिल जाएगा, तो पेटा ध्यान से, पढ़ते हैं, हमने relief का भी section लिखा हुआ है, पढ़ते हैं, relief का section, ध्यान से, यह रहा, बिल्कुल last page पे, point number 6, ध्यान से पढ़िएगा, computation of tax relief, बिल्कुल end में हैं पेटा, page number 209, 209, page number 209 पर यह लिखा हुआ है relief, tax relief, computation of tax relief, when salary has been received, in arrears, अब परिछले सालों की salary अब receive हो रही है, या advance receive हो गई, अगले साल की salary, अब advance में receive हो गई, तो step 1, calculate the tax payable of previous year, मतलब, 24, 25 ता, in which arrear या advance receive हो है, total income inclusive, मतलब 7, 20, total income exclusive, मतलब 6,00, दौनों पर tax निकालो, tax का difference ले लो, वो आया था हमारा 24,000, हमारा example भी दिसासात लिखे ले ना, step 2, tax payable on every previous year, 23, 24, जिन में additional salary रिलेट कर रही है, total income inclusive, 6,00, exclusive, 4,00, थी, मेटा difference कितना आ रहा था, 21,000, step 3, 24 और 21 का difference कितना हो गया, 3,000, sir, example, salary for Mr. Ram for previous year, 19, 20 लिख रहा है, इसे ठीक कर लो, 23, 24, was 40,000 रुबे परमन, on 14, 2,024 कर लो, इसे, it was increase कर दी पचास अजार, कब से, बिटा, 14, 20, 20, पिछले साल से ही, बढ़ा दी असे, relief बताईए, under section 89, solution, बिटा, 720 पे निकाल लिया, next, ये पुराने rate से निकाल रखा, ठीक कर ले नहीं से, 56, 56, 6,000, पे निकल गया, कितना, 32, 500, difference, 24,000, बिटा, ये 6,000, पे आ गया, 32, 500, 4,80 पे आ गया, 11,500, ये आ गया, 21,000, relief मिल गया, 3000, आया समय पटाई, ठीक कर ले ले, relief कितना मिल गया, 3000, I hope बिल्कुल सबज आ गया होगा, क्या कहना चाहरा, clear हुआ, relief के बारे भी, एक क्या कहना है, आये बेटा, वही पे आये, section पंद्रा पही, section पंद्रा, section 15, important notes, salary advance, पेला note, salary advance, does not include, the loan advance by the employee, to the employee, सर means, क्या कहना चाहरे, salary advance, does not include the loan advance, बेटा, कही वार ये बच्चे, first जाते हैं, इस question में, अगर हमने बोल रहा है, salary ही advance मिली है, advancement of salary, या loan of salary, of salary का ही loan ले लिया, तो बेटा, ये तो salary भी taxable होगा, समझा रहा है, advance of salary, तो salary ही है, वो loan नहीं है, देखो कह रहा है, salary advance does not include, the loan advance by the employer, to the employee, loan अलग चीज है, salary अलग चीज है, मतलब, इसको ऐसे समझने की कुशिश करिए, अगर employer ने, employee को, loan ये advance दिया है, और against salary दिया, loan and advance पर against salary, ज्याद दिसमझे, against salary दिया, दिया loan and advance है, पर against salary, तो बेटा salary तो just security है, कि अगर कल को तुम मेरे पैसे नहीं दोगे, तो मैं salary में से काट लोगा, salary security है है हमपर, salary advance में थोड़ी ना दिया, तो बेटा ये loan and advance है, पर अगर salary advance में दिया है, यह word लिखा हुआ है, advance of salary दिया है, यह word लिखा हुआ है, loan of salary दिया है, तो बेटा ये तो फिर salary दिया है ना, advance में salary के, दोनों में फर्क है, एक तो है मैंने आज ही salary दे दिया है, तो मैं अगले महीने की, यह salary का advance दिया है, मतलब यह salary तो दे दिया है, salary वोई taxable होगा, पर मैंने loan दिया है, against salary, salary का against loan दिया है, against salary, that is the loan and advance, and salary advance में दिया है, advancement of salary दिया है, loan of salary दिया है, तो यह salary में taxable होगा, I hope बिल्कुल किलियर होगा होगा, salary in lieu of notice period, देखो एक और exception आगए, is fully taxable on received basis, बेटा यहां नहीं लिख रहा है, due or receive whichever is earlier, यहां लिख रहा है, only received basis, अगर notice period की salary मिल रही है, तो गैसे taxable होगी, सिर्फ received basis में, सर notice period क्या होता गया है notice period, notice period की salary का meaning क्या होता है, notice period, बेटा Mr. X, अगर company छोड रहे हैं, leave कर रहे हैं, leave the job, तो बेटा ऐसे case में, उन्हें one month notice देना पड़े गया, मतलब इसका मतलब है, Mr. X, अगर तुम, एक April, 2024 से company में नहीं आऊँगे, say अगर नहीं आते हो, resign कर रहे हो, तो आपको एक April, sorry, एक March, 2024 में बतानी पड़ेगी ये बात, एक महीने पहले, ताकि हम इंतिजाम कर ले, अब देखो, बंदे ने resign कब कर लिया है, एक April, एक March, 2030, अब तो वो notice period सर्व कर रहा है, 31 मार्च था, अब वो company में आ तो रहा है, ये आ रहा है, company में काम तो कर रहा है, पर बेटा ध्यान से, अब वो company में काम तो कर रहा है, पर अब इसका boss और employee वाला रिष्टा नहीं है, resign तो कर दिया, तो जो इस period की salary मिलेगी, notice period की salary, ये चाहिए do हो गई 7 April को, पर boss ने ये दिये, ये salary, 7 April 2024 की जगह, sorry 23 की जगह, एक मिनट, यहां 24 आएगा, यहां भी 24, 7 April 2024 की जगह, boss ने ये salary पे किये, 7 April 2025 में, एक साल बाद, तो पिटा, ये taxable कब होगी, 25 जगह से, और उस वक्त ये employee भी नहीं था, फिर भी salary head में taxable होगी, दो exception होगी, एक तो receipt basis पे taxable होगी, notice period की salary, और दूसरा चाहिए employer employee रिष्टा नहीं है, तब भी ये taxable हो जाएगी salary head, पिटा, दोनों बात ही समझ आ गए, एक तो बात, ये receipt basis पे taxable होगी, और दूसरा चाहिए employer employee रिष्टा नहीं है, ये तब भी taxable होगी, explanation one, removal of doubts, it is hereby declared that, where any salary paid in advance is included in the total income of any person, for any previous, it shall not be included again, in the total income of the person when salary becomes due, पिटा, ये तो obvious सी बात है, अगर declare किया गया, अगर salary advance में pay होगी, मतलब 24-25 की salary, due होगी 24-25 में, पर बंदे ने 23-24 में ही ले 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 ले, salary receive कर ले, तो receive or due, whichever ही जाले, receive basis पर tax लगया होगा, तो द्वारा थोड़ी न लगेगा, जब ये due होगी, तो जब ये salary due होगी, तो अब इस पर द्वारा tax नहीं लगेगा, पिटा समझ आ रहे, explanation two, any salary bonus commission, remuneration, अगर partner को मिल रही है, partnership firm से, तो याद करू, PGBP में पढ़ लिया था, ये salary में taxable नहीं होती, ये PGBP में taxable होती है, section 40B, और detail में discussion किया था, हमने PGBP के second lecture, second video में, बिटा याद आ रहा है, तो ये salary में taxable नहीं होती है, काँ में taxable होती है, PGBP, let's understand the employee's salary structure, that is very important, let's understand the employee's salary structure, बिटा प्लीज नियांत समझेएगा, क्या है, ये जो मैं बता रहा हूँ, ये फिर general concept है, ये tax नहीं नहीं बताया हूँ, tax का हम देखेंगे, general concept, बिटा मैंने रा, face to face में भी आप बच्चों को बताया था, एक बात बता ही थी, और मैं फिर बता हूँ, जब मैं salary का जप्टर पढ़ता था, as a student, तो मैं ना काफी चारी चीज़ों को लेकर, बहुत confused होता था, बही आप अलाउंस क्या होते हैं, परकेज़ूट क्या होते हैं, कभी कहते थे चीज़ या हैं, मैं section में confusion कर देता था, तो मैंने ना एक बार salary slip देखी, मतलब actual में एक boss से बात करीं, इसे ऐसे बानी ए, actual में एक employer से बात करीं, actual में एक boss से बात करीं, employer से बात करीं、 और मैने बोला, आप जो employer पेमेंट करते हो employee, या दो सुनीजह का मेरी language, मैंने boss से बोला कि आप जो payment करते हो employee को किस किस नाम से करते हो, क्या payment करते हो, फिर मैं tax वालों से बात करूँगा, फिर मैं income tax में बात करूँगा, यह tax लगेगा, salary में यह नहीं लगेगा, आप न अपने section में कहा लिखा होगा है, मेरी बात समझ पा रहे हैं, जैसे, मैंने boss से पूछा, आप salary नहीं दे रहे हैं, कभी-कभी चश्मा दे रहे हो, specs दे रहे हो, चश्मा दे रहे हो, employee, एक अवाव है taxable होगा, sorry, taxable नहीं, इसको भी आप salary बोलते हो, क्या बोलते हो, क्या नाम देते हो, तो मुझे boss ने बताया, इसे हम perquisites बोलते हैं, तो मैटा, पहले न income tax से नहीं, यह general concept है, यह हम एक employer से मुझ रहे है, सर आप किस-किस नाम से payment देते हो salary, तो हम देखते हैं, किस-किस नाम से वो payment देते हैं, आईए बटा, यहां से, salaries are paid by organizations to their employees, लिख रहा है वाट, organizations के दोरा, उनके employees, in exchange, जब हो service लेते हैं अपने employees से, तो उने क्या-क्या दे रहती है, the salary paid to employees comprises of number of different components, वो कह रहे है, वो in-in-nown से salary देते है, basic salary allowance, perquisite and bonus, अभी हम tax treatment बाद में देखेंगे, पहले हम boss से पूछा है, क्या-क्या देते हैं, boss ने बताया, जी हम एक payment देते हैं, जिसका नाम है basic salary, फिर हम income tax से पूछेंगे, basic salary पर tax लगेगा, नहीं लगेग बेटा, हमने पूछा, तो employees को given की जाती है, employees को दी जाती है, क्या basic salary, all employees are given, basic salary, which is paid to an employee, for reason basic qualities, जो basic qualities के base पर, educational qualification, work experience, इन सब के base पर जो दी जाती है, उसे बोलते है basic salary, बेटा, इसका nature of job पे depend होती है, basic salary एक तरीके से employee की base income होती है, और ये 30 से 35% of the total salary होती है, अभी देको salary में हम basic जोड़ेंगे, allowance जोड़ेंगे, perquisite जोड़ेंगे, और कुछ जोड़ेंगे, सब मिलाकर 100 रुपया आता है, ये सब मिलाकर basic, allowance, समझ रहे हैं, ये सब मिलाकर 100 रुपया आता है, मैं दौारा लेता हूँ, basic, allowance, और perquisite, ये सब म रुपया है, समझ रहे हैं, ये बोल रहा है 35 से 50 रुपया, basic जो salary होती है, किलर हुआ आपको मैं क्या कहना चाहूँ, तो पढ़ते हैं क्या कह रहा है, कह रहा है जी, basic salary is always given in the form of scale और grade, basic पर मैं एक scale लगता है, grade लगता है, जो कि fully taxable, ये को ये बात भी बता दिये, ये मैंन under the graded system, annual increment fix कर दिया जाता है, advance में, grade में, और हर साल के complete होने पर date of joining से बढ़ा दिया जाता है, for example, Mr. Ram ने एक आठ उननिस को, 1st August 2019 में, किस grade पे join किया था, 20,000, 2,000, 3,000, 25,500, पहले इस point को ध्यान से देखी, फिर मैं समझाता हूँ, क्या कह रहा है, आगे बद पढ़िया, एक आठ उननिस को, 20,2,30, 25,45 के rate मतलब 20,000 की salary रहेगी, कितने की salary रहेगी Mr. Lam की, एक आठ उननिस को 20,000 की salary, और ये salary हर साल 2000 बढ़ेगी, हर इयर, मतलब एक आठ उननिस को कितनी salary है, 20,000, 1,8, 2020 में कितनी होगी, 22,000, 1,8, 2021 में कितनी होगी, बिटा, 24,000, 1,8, 2022 में कितनी होगी, 26,000, हर साल 2000 बढ़ती जारी है, कब तक 2000 बढ़ती रहे, किस दिन रुकेगी, जिस दिन ये 30 हो जाएगी, और जब 30 हो जाएगी, तो उसके बाद हर साल कितनी salary बढ़ेगी, 25,000, कब तक जब ये 45 हो जाएगी, और फिर इसी पर चलते रहेगी, एक्जाम्पल पर, डिटेल में समझने के, कोशिश करते हैं, बेटा, हमारे एक्जाम्पल में, आप बुक में खोल के भी रख सकते हैं, इस एक्जाम्पल में, Mr. X ने join किया है, एक आठ, उन्डेस, कितने की salary पर, बीस हजार की salary, बेटा, एक आठ, बीस से इनकी salary कितनी हो जाएगी, 22, एक आठ, एक्जाम्पल में, इक्जाम्पल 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 में, होगा अब ग्रेंड देखो बदल गया तीसाजार के बाद पच्छिस सो पे ग्रेंड आ गया अब मैं यही तक का बताता हूँ आपको समझा जाएगा वागी तो आप कर लेगे एक आठ हो बस मतलब आगस्थ सेप्टमबर ऑक्टूबर नवंबर दिसंबर जन्वरी फेबरी मा यही सेलरी तो टेक्से बलोगी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 मैं आपर अज्यूम कर रहा हूँ कि सेलरी सेम मन्थ में डी हो जाती है कभी आपका सर मार्च की सेलरी अगर अपरेल में डी होई तो यह तो सेलरी आठ महीने की सेलरी पर टेक्स लगेगा बतलब 20,000 इंटु 8 कितना हो गया इस यर यह यह चल रहा है एक अट यह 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 कौन सा था 19-20 यहां पर लिख देते हैं 19-20 यह कौन सा है 20-21 और 20 तो कब से शुरू हो गया होगा अपरेल 20 अपरेल 20 में सेलरी कितनी थी 20,000 ही थी 22,000 सेप्टमबर में 22,000 मतलब सिंपल सी भाषा में 20,000 इंटु 4 और 22,000 इंटु 8 यह सेलरी टैक्स लोगी 20 इस पर गुटा हो आया समझ नहीं आया अब सो ओन आप अगले साल की सब की निकालने की सा है पुड़ा किलियर गौई यह यह ग्रेड शिस्टम इंट मींस सेलरी 20, सेलरी कितनी चलेगी 20,000 इस पर बढ़ती रहेगी सेलरी जब तक एक तीस हो जाती है फिर पच्छिस सो बढ़ती रहेगी जब तक 45,000 हो जाती है उसके बाद कोई स्टॉप हो जाएगी 45 से आगे नहीं बढ़ेगी बढ़ा आया समझ ग्रेड सिस्टम एक बार करके देखिए के ग्रेड को द्वारा साथ भिएरनेस अलॉउज्स से एक अलॉउज्स देती है कंपनी ण। भिएरनेस अलॉज्स होता है hitting का बीडी पानी न। भिएन्स, कॉस्ट ओफ लिविंग के नॉर्मल इंक्रीज, कॉस्ट ओफ लिविंग के ते कर बढ़ा है इंक्रीज, कॉस्ट नहीं अभी तो हम income tax से पूछे कि इस पर tax लगेगा नहीं लगाएगा पर यह आपर बहुत सी बता रहा है इस पर लग जाता है tax में एंप्लोई को basic salary के साथ साथ एक additional amount दिया जाता है जिसे dearness allowance किया जाता है जो increased cost of living होती है customer price index से link होती है जो हाफ yearly revise होता रहता है महेंगाई के साथ से dear employee को pay किया जाता है 17 percentage of basic salary and is always fully taxable like basic salary सब नौर्मली आपे यह बताईए ना पहले आप allowance और perquisite में क्या फार्ट है बड़ा कही वार बता चुप होगी यह दुवारा आएगा तो बता तो अभी आए गनी चाहिए अगला आता है bonus bonus बेटा यह statutory payment है statutory payment मतलब एक कानून है bonus act bonus act के accordingly कभी-कभी employer के द्वारा employee को bonus देना बहुत जरूरी है employee मेहनत करते है productivity बढ़ा रहे है company की और बहुत अच्छा काम किया तो boss के accordingly कभी-कभी employee को तो bonus बेटा fully taxable होता है यह भी बता दे on received basis फिर देखो received आ गया ध्यान रखना exceptions bonus due or receive whichever is earlier but taxable नहीं होता bonus कैसे taxable होता है received basis और आपको याद होगा PGVP में bonus बेटा deductible होता है PGVP में section 36 में paid basis 43B के accordingly राइट अच्छा सर अगर bonus का का कानून कहें कानून लग रहा है भी जैसे मैंने आपको बताया bonus act लग रहा है और bonus act कह रहा है boss को employer को कि तुम्हें employee को bonus देना पड़ेगा तो bonus भी salary है और इस पर tax लग जाएगा लेकिन boss bonus act नहीं कह रहा फिर भी अपनी मर्जी से boss bonus दे रहा है employee तो इसे बोलते है एक्स ग्रैशिया payment क्या बोलते है एक्स ग्रैशिया payment ये भी bonus ही होता है और ये भी taxable होता है पीटा आया समझ नहीं आया अगर कानून कह रहा है हम इसलिए bonus दे रहे है तो इसे bonus ही कहते है taxable है अगर कानून नहीं कह रहा बोलते है एक्स ग्रैशिया payment और ये भी taxable होता है उपनी से ये एक वार नजर करा देंगे हम उसे हाँ, एक बार नजर कराते हैं, यह लिख रहे हैं देखु पेज नमबर यह पेज नमबर निकाल देता हूँ आपके लिए यह है बटा पेज नमबर वन-八-ट-नाई हुगा, पेज नमबर वन-八-ट-नाई हुगा, यह राविता, पढ़के देखे क्या खहर है बोनस, meaning of bonus, bonus is an equitable distribution of surplus, profit among the factor of production, the labour being one of the factors of production, part of the surplus profit have to be distributed, for the same way, when a bonus, I am आपनी इच्छा से तो इससे बोलते है एक्स ग्रेशिया पेमेंट चाह बॉनस दे रहे चाह एक्स ग्रेशिया पेमेंट पर फुली टैक्सेबर दोनों रिसीब बेसिस पर फुली टैक्सेबर बेटा किलियर हुआ आजाए यह वहीं पर द्वारा से चाह बॉनस दे रहे हैं चाह एक्स ग्रेशिया पेमेंट दे रहें दोनों टैक्सेबर बिड़ा उसके बाद आता है फीस और कमीशन अगर कोई भी एक्स्ट्रा पेमेंट दे रहे हैं एक्स्ट्रा काम करने के लिए कमीशन या फीस के नाम से तो भी फोनी टेक्स है, allowance, अगला है बिटा, allowance and perquisites, ज्याद सुने, ये तीन main है, allowance के बारे में कह रहा है, fixed quantity of money or other substance, fixed quantity of money or other substance, बिटा, allowance is defined as a fixed quantity of money or other substance given regularly in addition to salary for meeting specific requirement, ज्याद से समझे हैं, बस इने करके हम class को over करने हैं, फिर आपको बहुत ज्यादा heavy हो जाती है, बिटा, जो allowance होता, allowance का मतलब होता है, boss कह रहा है, employee से, कि चाहे तुम हवाई जास से आओ, चाहे train से आओ, चाहे bus से आओ, मैं तुम्हें एक fixed पैसा दूँगा, traveling के लाँगा, इसे बोलते है, traveling के लाँगा, बहिए चाहे हमारे लेके आप, कोठ में रहू, बंगले में रहू, फ्लैट में रहू, जोपडी में रहू, मैं तुम्हें 2000 रुपे मंत किराये के दूँगा, रहने के लिए, तो इसे बोलते है, allowance, और जब बास कहा दे, मैं तुम्हें घर ही दूँगा, कोठी में रहूगे, कोठी का किराया दूँगा, बंगल डे जी का पैसा fixed दे रहा है बहुत से इसे क्या बोलते हैं? allowance और जब facility का पैसा reimburse कर रहा है जितना घर्च होगा उतना मैं दूना अगर तुम हवाईजाज से आओगे, हवाईजाज का पैसा दो आओगे, अगर तुम ट्रेन से आओगे, ट्रेन का पैसा दो, तो इसे क्या बोलते हैं, परकुजेट्स, तो allowance के बारे में क्या कह रहा है, इस sum of them are given for official work, कुछ office के काम के लिए पैसे दिये जाते हैं, कुछ personal के अगर कुछ नहीं कहा ना, तो सारे allowance taxable होते हैं, पर कभी-कभी exempt होते हैं, यह याद रखना, कभी-कभी maaf होते हैं, यह हम पढ़ेंगे, हम किसी section पे तो मिलेगा, सारे allowance हमेशा taxable होते हैं, किसी भी नाम से पैसा बिल जाए, traveling allowance, house rent allowance, पर कभी-कभी यह maaf होते हैं, माफियो को हम पढ़ेंगे, कितना माफ होते हैं, बीटा, आगे चलते हैं, next, next चलते हैं, क्या कह रहा हैं, ध्यान से, allowance के बाद next आता है, perquisites, मैंने अभी बताया, perquisites means casual emolument, emolument मतलब salary, fees or profit, attached to an office, और position in salary, salary के अलावा, हम आपको facility भी देंगे, यह बीटा, तवी बेबल होती है, जब बंदा job कर रहा है, जैसी job छोड़ेगा, यह facility भी खतम हो जाएगी, अगर company ने अपना bungalow दे रखा है, तो bungalow ले लेगी, company जैसी job छोड़ेगी, company ने car दे रखे, car वापसी ले लेगी, कुछ perquisites बिटा office के लिए दिये जाते हैं, कुछ personal के लिए, perquisites हमेशा taxable भी ह हो सकते हैं, exempt भी हो सकते हैं, यह nature पर depend करता है, allowance हमेशा taxable होते हैं, कभी-कभी maaf होते हैं, पर perquisites कुछ taxable होते हैं, कुछ maaf होते हैं, in detail में discuss करेंगे, last विटा, retirement benefit, यह boss ने बता ही हैं में सारी बार, कि जब employee retire होता है, यह death होती है, employee को normally कुछ पैसे मिलते हैं, retirement के नाम पेंशन के नाम से, provident fund, तो इन सब को salary head में add करते हैं, यह profit and lay of salary में ले जाते हैं, और इन में से कुछ item exempt होते हैं, tax से, और कुछ हो पे tax लग जाता है, पूरा कुछ पूरे माफ हो जाते हैं, कुछ अदोरे माफ हो जाते हैं, इन सारे 7 item को जोड देंगे, जो 7 item अभी उप basic salary, प्लस क्या पड़ा, dearness allowance, प्लस bonus, प्लस fees, प्लस taxable allowance, प्लस taxable perquisite और प्लस taxable retirement benefit, तो क्या आजाएगी बिटाए, gross salary, और from the gross salary, we will give the deduction of section 16, gross salary में से section 16 की deduction जाती है, तो क्या आजाती है, income under the head salary, जिसे हम taxable salary भी कहते हैं, और ये income from salary होती है, I hope बिटा बाते समझागे, अभी हम deduction next class में पढ़ेंगे, पर फिलाल अभी यहां तक का आपने पढ़ना है, अच्छे से, यह हमने बॉस की बाते पढ़ी हैं से, बॉस की चीज़े उठाई, क्या क्या कहा है, बिटा तकरीबन 70 minutes का ये वीडियो है, आप इस पर focus करिएगा अच्छे से, हमने या पर salary का meaning पढ़ा है, salary की taxability पढ़ी है, क्योंकि अब अगले lecture थोड़े बड़े बड़े होंगे, अगले दो lectures में हम salary अपना over कर देंगे, ताकि हमें clear हो जाए कि salary में क्या क्या पढ़ा है, यह basic thought जो हमने किया है, introduction lecture था और आई हो, क कि आप इसे अच्छे से करेंगे, आज ही से करिएगा, करने के बाद मुझे reply भी करिएगा, मैं फिर बोल रहा हूँ, कोई भी आपको doubt आते हैं, आप comment section में लिख सकते हैं, चलिए, thank you, thank you so much, जैश्या